नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आकाशवाणी से हर माह प्रस्तुत किए जाने वाला जनसंवाद कार्यक्रम मन की बात इस महीना 28 जून को प्रसारित होगा और इसके लिए लोगों से सुझाव आमंत्रित किए गए हैं। प्रधानमंत्री ने इस माह प्रसारित किए जाने वाले कार्यक्रम के लिए सुझाव आमंत्रित करते हुए रविवार को ट्वीट किया कि मन की बात के प्रसारण में 2 सप्ताह का समय है, कृपया अपने सुझाव और जानकारी भेजें। उन्होंने लिखा कि मैं इस बात को लेकर पूरी तरह आश्वस्त हूँ कि लोगों के पास संक्रमण से निपटने और अन्य मुद्दों पर सुझाव देने के लिए काफ़ी कुछ होंगे। प्रधानमंत्री अपने कार्यक्रम में उपयोगी और उत्प्रेरक लाभुकों को न केवल सम्मिलित करते हैं बल्कि भेजे जाने वाले का उल्लेख भी करते हैं। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम के लिए आप अपने सुझाव 1800117800 पर रिकॉर्ड करा सकते हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 15 से 20 जून तक रांची के आसपास के क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे। 15 से 17 जून तक 1-2 बार हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। 15 जून को राज्य के कुछ स्थानों पर वज्रपात होने की संभावना है। इस संबंध में मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। स्कूल नहीं खुलने तक गांव में लगेगी क्लास। स्कूल नहीं खुलने तक टोला मोहल्ला में बच्चों के लिए क्लास लगेगी। इसके लिए टोला मोहल्ला के लोगों और जनप्रतिनिधियों का सहयोग लिया जाएगा। इसमें उन बच्चों को पढ़ाया जाएगा जिन्हें डिजिटल कंटेंट उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। आपको बता दें कि स्थानीय स्तर पर मुखिया अन्य जनप्रतिनिधि मिलकर ऐसे बच्चों तक शिक्षा पहुंचाने की व्यवस्था करेंगे। झारखंड में आज 41 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो सिमडेगा से 14, पूर्वी सिंहभूम से 14, रांची से 9, पश्चिमी सिंहभूम से 1, गुमला से 1, चतरा से 1, हजारीबाग से 1 हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 1724 से बढ़कर 1765 हो गई, जबकि 905 लोग स्वस्थ हुए और 8 की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या 3,33,008 है, जबकि 1,69,689 लोग स्वस्थ हुए और 9520 की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस कहाँ कितना? रांची 40, बोकारो 5, चतरा 18, देवघर 0, धनबाद 18, dumka 0, पूर्वी सिंहभूम 200, गढ़वा 30, गिरिडीह 8, गोड्डा 0, गुमला 49, हजारीबाग 18, जामताड़ा 26, खूंटी 11, कोडरमा 85, लातेहार 24, लोहरदगा 11, पाकुड़ 24, पलामू 13, रामगढ़ 59, साहिबगंज 0, सरायकेला 23, सिमडेगा 146, पश्चिमी सिंहभूम 45 हैं। रूम रेंट मांगने वाले रूम मालिक पर होगी कार्रवाई। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 में निहित प्रावधानों के अंतर्गत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए हजारीबाग उपायुक्त भुवनेश्वर प्रताप सिंह ने मकान मालिकों के लिए आदेश जारी किया है। उपायुक्त ने आदेश में कहा है कि कोई भी मकान मालिक अगले आदेश तक किराएदार से किराया न मांगे और न ही किराएदार को परेशान करे।
किसी भी स्थिति में मकान खाली करने की धमकी या दबाव न डालें। यदि जिला में किसी मकान मालिक द्वारा उल्लंघन किया गया तो 1 वर्ष तक की सजा व अर्थदंड या दोनों हो सकता है। राज्यसभा चुनाव में किसकी होगी जीत? झारखंड में 2 सीटों पर हो रहे राज्यसभा चुनाव में कुल 3 उम्मीदवार जंग के मैदान में हैं, जिसमें से झामुमो से शिबू सोरेन, भाजपा से दीपक प्रसाद और कांग्रेस से शहजाद अनवर प्रत्याशी बनाए गए हैं। इनमें झारखंड मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार शिबू सोरेन की जीत संख्या बल के आधार पर पक्की है, जबकि भाजपा के उम्मीदवार प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रसाद की जीत भी आसानी मानी जा रही है। ऐसे में कांग्रेस उम्मीदवार शहजाद अनवर फंसे दिख रहे हैं। किसानों व प्रवासी मजदूरों को सरकार जमीन देकर कराएगी सामूहिक खेती। लॉकडाउन में किसानों व प्रवासी मजदूरों को हुए आर्थिक नुकसान की भरपाई करने को लेकर सरकार अब नई कार्य योजना बनाई है। ऐसे छोटे किसान और प्रवासी मजदूर को रोजगार मुहैया कराने के लिए सरकार सामूहिक खेती कराएगी। आपको बता दें कि खेती योग्य भूमि उपलब्ध कराकर सामूहिक खेती कराने को कृषि विभाग की ओर से सभी जिलों के इनकी शुरुआती का आदेश दे दिया गया है। भारत चीन बॉर्डर एरिया में रोड बनाने जाएगा श्रमिकों का 4 और जत्था। संथाल परगना के 6 जिलों से अगले 4 खेप में मजदूरों को बॉर्डर एरिया में सड़क निर्माण के लिए भेजा जाएगा। विभागीय सूत्रों के अनुसार आगामी 16, 20, 24 और 28 जून को संथाल परगना के मजदूरों के अलग अलग जत्था को स्पेशल ट्रेन से दुमका से रवाना किया जाएगा। आपको बता दें कि इन श्रमिकों को 15,900 रुपये से 23,000 रुपये तक मासिक मजदूरी मिलेगी। फिल्म स्टार susant singh ने की आत्महत्या। बॉलीवुड स्टार susant singh राजपूत ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। बताया जा रहा है कि उन्होंने डिप्रेशन के कारण आत्महत्या की। अभिनेता susant singh राजपूत ने मुंबई में आत्महत्या की है। उनका जन्म पटना में हुआ था तथा उनकी बहन राष्ट्रीय स्तर की क्रिकेटर है। मालूम हो कि susant singh 4 बहनों में एक अकेले भाई हैं, जो Dhoni the untold story film की शूटिंग के समय रांची आए थे। गढ़वा में 3 बच्चों को साथ लेकर कुएं में कूद गई महिला। गढ़वा जिला के मेराल थाना क्षेत्र के बोकैया गांव में रविवार की दोपहर एक महिला ने 3 बेटियों के साथ कुएं में कूद गई। इस घटना में महिला तथा उसकी एक बेटी की मौत हो गई, जबकि ग्रामीणों की मदद से 2 बेटियों को बचा लिया गया। घटना का मुख्य कारण महिला के परिवार के सदस्य द्वारा बेटी होने से प्रताड़ित किया जा रहा था तथा मामला एक बार थाना भी पहुंचा था। लोहरदगा में 11 करोड़ की योजना पर नक्सलियों ने लगाई रोक। लोहरदगा जिला के सेन्हा थाना क्षेत्र में फुलझार नहर नाला में तोड़ार आगम बगीचा के समीप निर्माण कार्य स्थल पर 12 जून की रात PLFI के नक्सलियों ने धमकी देते हुए निर्माण कार्य बंद करा दिया। मालूम हो कि इसके बाद 11 करोड़ की लागत से बन रहे फुलझर नहर नाला का निर्माण कार्य बंद हो गया। बताया जा रहा है कि नक्सलियों ने घटना को अंजाम लेवी के लिए दिया है।
खाली खजाना भरकर करेंगे झारखंड का विकास मंत्री। वित्त सह खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि झारखंड में जीवन व जीविका दोनों साथ साथ चलाना है। भाजपा की सरकार बेफिजूली खर्च कर खजाना खाली छोड़ गई है। यूपीए सरकार इसे नए सिरे से भरकर झारखंड का विकास करेगी। इस महामारी से निजात पाते ही विकास को गति दी जाएगी। उन्होंने कहा कि सर्वे कराकर कम टैक्स देने वाले व्यवसाय पर टैक्स बढ़ाया जाएगा। बरसात में बढ़ सकता है संक्रमण। मौसम में हो रहे बदलाव के कारण संक्रमण का फैलाव भी तेजी से हो सकता है। बरसात में इससे और अधिक फैलने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि संक्रमण से जाने की क्षमता काफ़ी कम है, लेकिन चिकित्सक एहतियात के तौर पर अपने घर और आसपास के इलाके को स्वच्छ रखने की सलाह दे रहे हैं। साथ ही बिना जरूरत के घरों से बाहर नहीं निकलने का भी निर्देश चिकित्सक दे रहे हैं। रांची में 9 जगहों पर पार्किंग शुल्क शुरू। रांची के 9 पार्किंग व पड़ाव स्थलों पर निर्धारित दर के तहत वसूली शुरू हो जाएंगे। 4 पहिया वाहनों के इन जगहों पर 20 रुपये प्रति घंटा व 2 पहिया वाहनों के 5 रुपये प्रति घंटा की दर से पार्किंग शुल्क लिया जाएगा। झारखंड के स्कूलों में 1/3 होगा पाठ्यक्रम। लॉकडाउन की वजह से राज्य के सरकारी स्कूलों में पहली से 12वीं कक्षा तक का पाठ्यक्रम छोटा होगा। शैक्षणिक सत्र 20-21 के करीब 1/3 पाठ्यक्रम में कटौती करने की तैयारी चल रही है। अप्रैल से शुरू होने वाली शैक्षणिक सत्र अगस्त से पहले शुरू होने की संभावना नजर नहीं आ रही। ऐसे में 4 महीना की पढ़ाई भी भरपाई के लिए 30% की कटौती की जाएगी। कोई मजदूर किसान नहीं मरेगा, चाहे मुझे जान ही क्यों न देनी पड़े। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि हमारी सरकार की सारी व्यवस्था मजदूरों और किसानों को समर्पित है। मैं खुद मजदूर किसान का बेटा हूं। कोई मजदूर किसान नहीं मरेगा, चाहे इसके लिए मुझे अपनी जान ही क्यों न देने पड़े। दुमका में शनिवार को भारत चीन सीमा पर सड़क निर्माण के लिए झारखंड के 1648 मजदूरों को स्पेशल ट्रेन से मुख्यमंत्री Hemant Soren ने रवाना किया। इसी दौरान उन्होंने ये बात कही। सीमा सड़क संगठन द्वारा मजदूरों को ट्रेन से उधमपुर से ले जाया जाएगा, वहां से बस के जरिए लद्दाख भेजा जाएगा। छात्र छात्राओं के हितैषी नहीं है हेमंत सरकार, जमाल गद्दी। अखिल झारखंड छात्र संघ ने छात्र छात्राओं के प्रमुख मुद्दों को लेकर सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। आजसू ने राज्य सरकार के प्रति छात्र छात्राओं के प्रति उदासीनता दिखाने के प्रति रोष व्यक्त किया। आजसू ने जमाल गद्दी ने कहा कि यह राज्य की विडंबना है कि लॉकडाउन से ठीक पहले सरकार आदेश करती है कि लॉज, हॉस्टल आदि खाली करा लिए जाएं। लॉज, हॉस्टल संचालक एवं मालिक भी छात्र छात्राओं को अपने घर चले जाने का आदेश देते हैं। वहीं अब लॉज, हॉस्टल संचालक एवं मालिकाना लॉकडाउन अवधि का किराया के लिए दबाव बना रहे हैं, जो सरकार मुकदर्शन बनी हुई है। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार छात्र छात्राओं के हितैषी नहीं है।
अयोग्य कार्डधारी सरेंडर करे कार्ड, नहीं तो होगी कार्रवाई, मंत्री। राज्य के वित्त सह खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि संक्रमण जैसी महामारी से लड़ने के लिए सरकार कटिबद्ध है। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के बीच खाद्य आपूर्ति विभाग द्वारा राज्य में कई दाल भात केंद्र का संचालन किया जा रहा है, जहां प्रतिदिन बड़ी संख्या में राज्य के गरीब एवं असहाय लोगों को भोजन कराया जा रहा है। रामेश्वर ने कहा कि वैसे लाभुक जो राशन कार्ड के पात्र नहीं रखते हैं और उनका किसी कारणवश राशन कार्ड निर्गत हो गया है, वैसे लोग हर हाल में अपना राशन कार्ड सरेंडर कराना सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं करने पर जांच में पकड़े जाने पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पलामू में 500 एकड़ भूमि पर होगा माइक्रो इरिगेशन, डीसी। उपायुक्त डॉक्टर शांतनु कुमार अग्रहरी के अध्यक्षता में रविवार को कृषि योग्य भूमि एवं किसानों के चयन के लिए गठित चयन समिति की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में उपायुक्त ने बताया कि इस वर्ष जिले में करीब 500 एकड़ जमीन पर माइक्रो इरिगेशन व टपक सिंचाई के माध्यम से खेती का विस्तार किया जाएगा। नीति आयोग द्वारा पलामू जिला को दी गई अवार्ड की राशि का उपयोग किसानों को सोलर पंप, ड्रिप तथा स्प्रिंकलर पर सब्सिडी देने के लिए किया जाएगा। 9 महीना तक खनिजों की नहीं होगी नीलामी, मुख्यमंत्री। झारखंड सरकार ने केंद्र सरकार से कहा है कि वह प्रदेश के खदानों की नीलामी 6 से 9 महीना तक टाल दे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने केंद्रीय कोयला एवं खनन मंत्री प्रहलाद जोशी को पत्र लिखकर यह आग्रह किया है। उन्होंने कहा है कि प्रस्तावित खनिज नीलामी प्रक्रिया को 6 से 9 महीना के लिए आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि संक्रमण एवं अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पर रोक की वजह से नीलामी प्रक्रिया में कई देशी और विदेशी कंपनियां भाग नहीं ले सकेगी। राज्य में शीघ्र कृषि नीति होगी लागू, मंत्री। जैविक खेती से होने वाले उत्पाद का सेवन करने से शरीर की इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाया जा सकता है। सरकार किसानों के लिए कृषि नीति लागू करने की तैयारी कर रही है। इससे किसानों को उन्नत बीज, खाद, खेती किसानी के आधुनिक उपकरण, फसल का बीज, किसानों को ऋण की सुविधा आसानी से मिल सकेगी। उक्त बातें कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कही। जेसीबी से काम करने पर तत्काल कार्रवाई का निर्देश। ग्रामीण विकास विभाग की सचिव आराधना पटनायक ने निर्देश दिया है कि गांव में चल रही मनरेगा की योजनाओं में किसी भी हाल में जेसीबी या अन्य किसी मशीन का इस्तेमाल नहीं किया जाए। कहीं भी जेसीबी का इस्तेमाल करते हुए देखा जाए तो तत्काल कार्रवाई की जाए। जेसीबी जब्त कर थाना लाया जाए और प्राथमिकी दर्ज कराई जाए।
दुमका उपचुनाव से शुरू होगा हेमंत सरकार को उखाड़ फेंकने की अभियान। मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा कि झूठे वादों के पुलिंदे पर बनी हेमंत सरकार के पास कोई सोच नहीं है। राज्य के विकास का कोई रोड मैप और विजन इस सरकार के पास नहीं है। आने वाले दुमका विधानसभा उपचुनाव में जनता निश्चित रूप से इस झूठ बोलने वाली ट्वीट सरकार को कठोर संदेश देगी। यह चुनाव झारखंड की राजनीति की दशा व दिशा तय करने वाला होगा। बोकारो डीपीएस ने ऑनलाइन कक्षाओं पर लगाई रोक। बोकारो दिल्ली पब्लिक स्कूल ने फिलहाल ऑनलाइन कक्षाओं पर रोक लगा दी है। डीपीएस की ओर से इस संबंध में जारी नोटिस में तकनीकी कारण बताते हुए अगले आदेश तक कक्षाओं को स्थगित कर दिया है। बताते चले कि स्कूल की ओर से 15 जून से ऑनलाइन क्लास चलाने के लिए समय सारणी अभिभावकों को भेजी थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.